नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, इजराइल विवाद पिछले एक हफ्ते से जारी है, लेकिन मैंने इस पर आपको कोई भी अपडेट नहीं दिया था, क्योंकि मुझे लगा कि इजराइल के अंदर प्रोटेस्ट जारी हैं और उन्हीं प्रोटेस्ट से ध्यान हटाने के लिए इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने यह पूरा का पूरा विवाद खड़ा किया है। लेकिन अब यह विवाद एक भीषण युद्ध का रूप लेता दिख रहा है और दोनों तरफ से जोरदार भीषण अटैक किए जा रहे हैं। लेकिन ये हुआ क्या है, थोड़ा सा मैं आपको विस्तार से बता देता हूं। दरअसल अब से कुछ दिन पहले हुआ ये कि रमजान का महीना शुरू हुआ तो अल अक्सा मस्जिद में बहुत सारे जो मुस्लिम थे, फलस्तीनी थे, वो जाकर अपनी प्रेयर्स कर रहे थे। अब इसी में कुछ ऐसे तत्व भी अल अक्सा मस्जिद में घुस आए जिन्हें इजराइल रोकना चाहता था। अब उन्हीं लोगों को पकड़ने के लिए इजराइल की पुलिस अल अक्सा मस्जिद के अंदर घुस गई और वहां पर फिलिस्तीनियों और इजरायली फोर्सेस के बीच में झड़प हो गई थी। और ये झड़प लगातार दो दिनों तक चली। दो रातों के अंदर इजराइल की फोर्सेस अल अक्सा मस्जिद के अंदर घुस गई थी। अब इस बात से नाराज होकर गाजा पट्टी में स्थित हमास के लड़ाकों ने अटैक करना शुरू कर दिया इजराइल के ऊपर, इजराइल के शहरों पर रॉकेट लॉन्च करने शुरू कर दिए। लेकिन बात सिर्फ हमास तक टिकी रहती तो मामला आगे ना बढ़ता, लेकिन इस मामले में परसों कूद आया हिजबुल्लाह। अगर आप नहीं जानते कि हिजबुल्लाह क्या है तो वैसे मैंने इस पर एक सेपरेट वीडियो बना के रखी हुई है, लेकिन फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि हिजबुल्लाह पूरे अरब वर्ल्ड का इकलौता ऐसा गुट है जिसने इजराइल को नाको चने चबाए हैं और ऑलमोस्ट हराया भी है। ये बहुत ही ताकतवर संगठन है क्योंकि इसे अरब के सारे देश सपोर्ट करते हैं, चाहे अरब के देश आपस में भले ही दुश्मन हो, लेकिन जब हिजबुल्लाह को सपोर्ट करने की बात आती है तो सब एक साथ हो जाते हैं। और इसी वजह से हिजबुल्लाह के पास ना सिर्फ हथियार हैं बल्कि पैसा भी बहुत ज्यादा है। इतना ही नहीं, ये हिजबुल्लाह जो संगठन है इसकी पावर का अंदाजा इस बात से लगाइए कि जिस देश में ये स्थित है, लेबनान में, लेबनान की सरकार में हिजबुल्लाह का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट है। और कई बार तो अरब के कई देश ऐसे फैसले लेते हैं जो हिजबुल्लाह के इन्फ्लुएंस में लिए जाते हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि हिजबुल्लाह कितना पावरफुल है और कितना ज्यादा इन्फ्लुएंशियल है। और इतना ही नहीं, आप पिछले एक दशक का अगर इतिहास उठाकर देखोगे तो आप पाओगे कि इजराइल ने बहुत सारी बमबारियां की हैं गाजा पट्टी में हमास के ऊपर। इसके अलावा सीरिया की सेना के ऊपर भी बहुत सारी बमबारियां करी हैं, यहां तक कि कई बार लेबनान की सेना के ऊपर भी स्ट्राइक कर दी है। लेकिन हमेशा इजराइल बचता रहा है हिजबुल्लाह के ऊपर डायरेक्ट अटैक करने से, क्योंकि वो नहीं चाहता कि हिजबुल्लाह के साथ उसका कोई बड़ा युद्ध शुरू हो जाए। लेकिन अब यह घड़ी आ चुकी है। दरअसल हुआ यह कि अब से तीन दिन पहले हिजबुल्लाह ने अल अक्सा मस्जिद में इजराइल की कार्रवाई से नाखुश होकर उसकी तरफ बहुत सारे रॉकेट लॉन्च करने शुरू कर दिए। और आपको बता दूं कि हिजबुल्लाह के रॉकेट हमास के रॉकेटों से कहीं ज्यादा बड़े और पावरफुल होते हैं। और इसी वजह से इसराइल के कई शहरों में नुकसान होना शुरू हो गया। हालाँकि इजरायली डिफेंस सिस्टम ने कई को रोक भी दिया, लेकिन बहुत सारों को वो रोकने में नाकाम हुए। हालाँकि इसराइल ने पहले दिन संयम बरता, कोई भी अटैक नहीं किया, दूसरे दिन भी संयम बरता, लेकिन जब हमास के अटैक बढ़ते रहे तो अंत में कल रात इजरायली वायुसेना ने बहुत बड़ा अटैक किया लेबनान के ऊपर। लेबनान में अलग अलग जगह कई लोकेशन पर अटैक किए गए जिसमें लेबनान को भारी नुकसान हुआ है। लेकिन आप जानकर हैरान होंगे कि अब भी इजराइल हिजबुल्लाह के ऊपर डायरेक्ट अटैक नहीं कर रहा है। स्क्रीन पर आप देखिए, इजराइल के दो डिफेंस ऑफिशियल ने आज ही बताया है कि हम बच रहे हैं हिजबुल्लाह के ऊपर कोई भी कार्रवाई करने से, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हिजबुल्लाह के साथ हमारा किसी भी प्रकार का कोई भी कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हो जाए। और इसीलिए इजराइल अभी जो भी कार्रवाई लेबनान में कर रहा है वो सरकारी ठिकानों पर की जा रही है या फिर लेबनान की सेना पर। हिजबुल्लाह के ऊपर अभी कोई भी डायरेक्ट अटैक नहीं किया जा रहा। वहीं इजराइल से यह भी खबर आई है कि अगर हिजबुल्लाह लगातार अटैक करता रहा और हमले बहुत ज्यादा बढ़ गए तो इजराइल को कोई ना कोई बड़ा कदम उठाना होगा और ये कदम होगा सीधा हिजबुल्लाह से युद्ध। यकीन मानिए, अगर इजराइल और हिजबुल्लाह का कोई भी कॉन्फ्लिक्ट या युद्ध होता है तो उस युद्ध को शायद इजराइल जीत तो जाएगा, लेकिन ये इजराइल की जीत में भी हार होगी, क्योंकि हिजबुल्लाह से युद्ध का मतलब है इजराइल का भयानक नुकसान, क्योंकि हिजबुल्लाह के पास ऐसे रिसोर्सेज मौजूद हैं जिसकी मदद से वो इजराइल को कंसिडरेबल नुकसान पहुंचा सकता है। और जो लेबनान और इजराइल की सीमा है वो तो पूरी तरीके से बर्बाद होना बिल्कुल निश्चित आप मानिए। और कहा जा रहा है कि इसी वजह से इजराइल अंत तक कोशिश करेगा कि हिजबुल्लाह से युद्ध ना हो, लेकिन जब चीजें लिमिट से बाहर हो जाएंगी तब इजराइल खुद को नहीं रोक पाएगा। हालांकि इस मामले पर मैं आपको लगातार अपडेट देता रहूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.